Good business all senior, मेरा नाम Kanchan Prajapati है, मैं Jabalpur से बिलोंग करती हूँ। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि लर्निंग करना क्यों ज़रूरी है, डेली लर्निंग करना हमारी लाइफ में क्यों ज़रूरी है। आपको किसी भी काम को करने के लिए सबसे पहले ये बोला जाता होगा कि आप पहले उस चीज़ को सीखें, उसका एक्सपीरियंस लें या ट्रेनिंग करें। तो ये क्यों बोला जाता है, हमें सीखना क्यों ज़रूरी है, हम बिना सीखे ही किसी काम को क्यों नहीं कर सकते। तो आइए हम बात करेंगे कि हमें अपनी लाइफ में सीखना कितना ज़रूरी है। आपने देखा होगा कि आज जो इंसान सफल है वो सिर्फ़ और सिर्फ अपनी कल की लर्निंग के कारण, लर्निंग जिससे कि हमें एक्सपीरियंस होता है, हमें अनुभव होता है, जिन अनुभवों से हम सीखते हैं। लर्निंग हमारे लिए इम्पोर्टेंट है सक्सेस पाने के लिए, नॉलेज रखने के लिए। और जो इंसान लर्निंग में विश्वास रखता है वो कभी गलतियां नहीं करता है और उसके सफल होने के चांसेस भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लर्निंग करना हम सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। किसी भी काम को करने के लिए हमें सबसे पहले उसको सीखना पड़ेगा, चाहे आप कोई भी काम करें उसे सीखना ज़रूरी है। यदि आप सीखेंगे नहीं तो आप उस काम को ठीक तरीके से अच्छे से नहीं कर पाएंगे। हमें अपनी व्यक्तिगत लाइफ या फिर बिजनेस लाइफ में सीखना इम्पोर्टेंट है ताकि हम लाइफ में अपने कर्तव्यों को, अपनी ज़िम्मेदारियों को पहचान सकें और अपने करियर में, अपने व्यवसाय में जो भी चुनौतियाँ आती हैं, जो भी कठिनाइयाँ आती हैं, उनको फेस कर सकें। और ये सारी चीज़ें हो सकता है सिर्फ और सिर्फ लर्निंग के कारण। यदि हम लर्निंग लिए रहेंगे या सीखते रहेंगे तो हम किन्हीं भी चुनौतियों का, किन्हीं भी कठिनाइयों का बहुत ही अच्छी तरीके से सामना कर सकते हैं। हम जन्म से ही सीखना स्टार्ट कर देते हैं और अंत तक सीखते हैं। हम न केवल अपने विचारों से और कार्यों से ही नहीं बल्कि दूसरों की गलतियों से या दूसरों के द्वारा हो रही घटनाओं से भी बहुत कुछ सीखते हैं। सुनने से सीखते हैं और सीखने से हमारे अंदर नॉलेज आता है। और नॉलेज का असली मज़ा नॉलेज रखने में नहीं, नॉलेज को काम लाने में है। यदि आपके पास नॉलेज है तो उसको यूज़ करो, उसको फॉलो करो, उसको शेयर करो। यदि आपको पावरफुल बनना है तो आपके अंदर जो नॉलेज है, नॉलेज रखने से बस आप पावरफुल नहीं बनेंगे। यदि आपके अंदर जो नॉलेज है उस नॉलेज को आप काम में लाएंगे, उसे शेयर करेंगे तो आप पावरफुल कहलाएंगे। लर्निंग से हमारी लाइफ अपग्रेड होती है, हमारे अंदर सोचने समझने की क्षमता बहुत अच्छी आ जाती है, हम चीज़ों को समझ सकते हैं, सोच सकते हैं और हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल, हमारे अंदर एक एनर्जी लेवल बढ़ जाता है और हमारा दिमाग बहुत पहले से ज़्यादा अच्छा काम करने लगता है। हमारे अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। अपनी लाइफ में सफल होने के लिए लर्निंग हमें हमेशा करती रहना चाहिए, सीखते रहना चाहिए। आपने सुना होगा कि हर एक सफल इंसान के अंदर एक बात कॉमन होती है और वो है लर्निंग। वो हमेशा लर्निंग करते हैं, कभी भी ये नहीं सोचते कि हमें सारा चीज़ पता है, हम तो सारा चीज़ जानते हैं तो हम नहीं कर, हम लर्निंग नहीं करेंगे, हमारा बिजनेस बहुत ही ज़्यादा ग्रो कर रहा है या हमारा काम बहुत अच्छे से चल रहा है। यदि वो उस टाइम पर लर्निंग करना छोड़ देंगे तो उनका बिजनेस धीरे धीरे डाउन होने लगेगा। इसलिए हर एक सफल इंसान के अंदर एक खासियत होती है कि वो सीखना कभी नहीं छोड़ते और वो हमेशा सीखते ही रहते हैं।
जिससे कि हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस, हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होती है। सीखने से हमारा नॉलेज बढ़ता है और उस नॉलेज को हमें फॉलो करना चाहिए अपने बिजनेस में, अपने ए, किसी भी फील्ड में उस ज्ञान को जो आपको है उसे यूज़ करना चाहिए। तो आज हमने इस वीडियो में जाना कि हमें लर्निंग करना क्यों ज़रूरी है। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड comment कीजिएगा।